हेलो दोस्तों, welcome, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो डियर्स, आज मैं थोड़ी सी एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट बात बताने वाला हूँ जो अभी इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। आवेदन प्रक्रिया भी बड़ी जल्दी होने वाली है, तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा विचार कर लें, क्योंकि इसमें दोस्तों ये एडवर्टाइजमेंट एड जो अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है वन ए दो हज़ार उन्नीस और बीस के तहत अभी जारी हुआ है, जो पूरा ऑफिशियली नोटिफिकेशन के साथ हम आपको इसमें डिटेल बताएंगे। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई में भर्ती निकली हुई है, जिसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो डीएस, इसमें उन स्टूडेंटों के लिए महत्वपूर्ण बात है जो 10वीं 12वीं पास है और जिनकी आयु सीमा 21 से 35 वर्ष है और जिनके पास बैचलर डिग्री भी है, वो भी आवेदन कर सकते हैं। पर महत्वपूर्ण बात ये उन स्टूडेंटों के लिए है जिनके पास 10वीं और 12वीं पास है। तो दोस्तों ये इसका पूरा नोटिफिकेशन है, हम इसके ऊपर चर्चा करने वाले हैं। उससे पहले हम बता दें कि दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा लें और साथ में बेल आइकन बटन दबा लें। इससे आपको सबसे पहले आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सकते हैं। इसी दौरान दोस्तों जो आज नोटिफिकेशन हुआ है, इसी रोज़ हर रोज़ एक नई भर्ती के साथ हम शुरुआत करते हैं, वो सबसे पहले आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम चलते हैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे, जहाँ पे आपको हम पूरा विवरण बताएंगे आखिरकार भर्ती के बारे में, क्या भर्ती है, कैसे आवेदन होगा, कैसे नहीं होगा, तो हम उसके ऊपर चर्चा करें। तो दोस्तों इसका नोटिफिकेशन ये reserve bank of India service board of Mumbai के अकॉर्डिंग ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जो हमने बताया था एडवर्टाइजमेंट वन ए के दो हज़ार उन्नीस के तहत ये एडवर्ट ये एप्लीकेशन जारी हुई है, जो ऑल इंडियन भर्ती होगी। इसमें इम्पोर्टेंट क्या होगा ये इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। ये थोड़ा बैंक के प्रोसेसर के बारे में यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा विवरण बताया हुआ है। तो डियर्स, अगर आप इसकी official website पे जाके भी आवेदन कर सकते हैं और ये नोटिफिकेशन वहाँ से भी प्राप्त कर सकते हैं। और इसके बारे में विवरण देखने के लिए एप्लीकेशन ऑनलाइन या इसके और विवरण जानने के लिए कौन सी पोस्ट है किसके लिए, तो आप इसके official website पर जाके पूरा विवरण कर सकते हैं। तो दोस्तों website link open online registration application and payment fees, तो ये बता दें कि ये ओपन होगा 21 अक्टूबर को, यानी कि सितंबर और अक्टूबर को। ये 21 अक्टूबर से आवेदन शुरू हो जाएगा, सॉरी 21 सितंबर से आवेदन शुरू हो जाएगा और 11 अक्टूबर तक ये आवेदन होगा। तो यानी कि आपके पास करीबन 20 दिन का समय होगा ऐसे आवेदन करने का। ये ऑफिसरी ग्रेड बी की पोस्टें हैं, लेवल वन एग्जामिनेशन, इसकी एग्ज़ाम होगी नवंबर में, लेवल सेकंड एग्ज़ाम होगी दिसंबर के आसपास। और ग्रेड बी सेकंड की बात करें तो दोस्तों इसमें भी सेम प्रेशर है, फर्स्ट पेपर ही होगा इसमें, जो पेपर होगा नवंबर और सेकंड पेपर होगा दिसंबर में।
नौ नवंबर को और दो दिसंबर को इसका सेकंड पेपर हो जाएगा। यानी कि दोस्तों तीन पोस्टें हैं, जिन तीन पोस्टों पे अलग अलग वैकेंसी यानी कि एग्ज़ाम है जो आपको दो दिसंबर तक क्लियर हो जाएगी। तो ये था इसकी थोड़ी सी पोस्टों के नाम और पोस्टों का विवरण देखें तो दोस्तों इसमें पोस्टें अच्छी पोस्टें हैं, करीबन 200 के आसपास पोस्टें हैं और दसवीं, बारहवीं और बैचलर डिग्री वाले स्टूडेंटों के लिए अलग अलग पोस्टें निर्धारित की गई है। तो डीएस इसकी पेमेंट फ़ीस की बात करें तो दोस्तों इसमें सौ रुपये फ़ीस होगी जनरल कैटेगरी की, जबकि एससी और एसटी कैटेगरी की कोई फ़ीस नहीं होगी। जैसे कि हम बात करें यहाँ के इसके वैकेंसी पोस्टों के बारे में तो टोटल्स वैकेंसी जैसे कि officer grade B D R A general की बात करें तो दोस्तों इसमें जनरल कैटेगरी की पैंसठ पोस्टें हैं, जबकि एससी कैटेगरी की पच्चीस पोस्टें हैं और एसटी कैटेगरी की ग्यारह पोस्टें हैं। ओथर्स कैटेगरी यानी कि ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो चौ चालीस पोस्टें हैं, ई डब्ल्यू एस की पंद्रह पोस्टें हैं, ऐसे करके एक सौ छप्पन पोस्टें हो जाएगी। इसी दौरान दोस्तों ऑफिसरी ग्रेड बी सेकंड की बात करें तो दोस्तों इसमें जनरल कैटेगरी की नौ पोस्टें हैं, एससी की तीन है, जबकि एसटी की एक पोस्टें हैं। तो यहाँ पे भी आप इसका पूरा विवरण देख सकते हैं, यानी कि टोटल्स दो सौ के आसपास से पोस्टें हो जाएगी आपकी। तो डीएससी ये था थोड़ा पोस्टों का विवरण, हमने पोस्टों के बारे में जान लिया। अब इसकी क्वालिफिकेशन और इसके बारे में जानें तो दोस्तों इसके अंदर आपको बैंक के अकॉर्डिंग इसकी आ, पूरे विवरण देखा जाए तो दोस्तों इसके लिए आपको दसवीं और ग्रेजुएशन यानी कि बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है। तो डियर्स इसके बैचलर डिग्री जो भी किसी से भी है, बीए हो, बीकॉम हो, बीएससी हो, तो आप ज़रूर आवेदन कर सकते हैं। साथ ही हम इसकी आयु सीमा की बात करें तो मैक्सिमम 21 वर्ष होना ज़रूरी है, तभी आप आवेदन कर पाएंगे, और साथ में 30 वर्ष तक। पर इसमें दोस्तों नियम अनुसार एससी और एसटी कैटेगरी को छूट दी जाएगी, तो ऐसा करके इसमें 34 वर्ष और 32 वर्ष तक आपको छूट मिलेगी, जो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं अगर आप इसके लिए अवेलेबल है। तो तो दोस्तों ये था इसका थोड़ा सा विवरण। आयु सीमा के बारे में बात कर ली हमने, पोस्टों के बारे में बात कर ली हमने, इसकी पेमेंट के बारे में बात कर ली हमने, और इसकी ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन की बात एक बार फिर से कर लेते हैं। क्वालिफिकेशन के लिए आपको बता दें, फर्स्ट क्वालिफिकेशन पहली ऑफिसरी ग्रेड बी के लिए आप आवेदन करते हैं तो दोस्तों बारहवीं पास होना ज़रूरी है, साठ और पचास परसेंट मार्क्स के अनुसार दसवीं और बारहवीं पास होना ज़रूरी है। इसमें इसमें दसवीं और बारहवीं वाले स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं। सेकंड पोस्ट की बात करें तो इसमें बीए और मास्टर डिग्री वाले स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं करीबन पचपन परसेंट के अंक लेके। तो यानी कि दोस्तों ये अंकों के अनुसार है। आ, पोस्ट नंबर थर्ड की बात करें तो दोस्तों थर्ड में भी वही सेम प्रोसेस है, मास्टर डिग्री बैचलर डिग्री है तभी आप आवेदन कर पाएंगे। यानी कि दोस्तों ये हुआ इसका क्वालिफिकेशन के बाद।
यानी कि योग्यता के बारे में बात। अब इसी दौरान हम बात करें, हम इसके एग्जामिनेशन के एरिया मार्क्स कितने होंगे, तो दोस्तों कट ऑफ के अनुसार इसके 60 से 55 और 50 तक इसकी कट ऑफ जाएगी, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं पिछले ईयर्स के अनुसार। तो डियर्स, ये था इसका थोड़ा सा विवरण जिसे हम आपको बताए थे। ये आपको ये भी बता दें, ये ऑल इंडियन भर्ती है। आवेदन आप कहीं से भी किसी भी स्टेट से हो आप कर सकते हैं। महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और न्यू दिल्ली, ओडिशा, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु और तेलंगाना, ये आपका पोस्टों का विवरण है। आप जहाँ पे नौकरी करना चाहते हैं वहाँ पे आप इसकी पोस्ट चूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इस पोस्ट भर्ती के बारे में मैं यही बताने वाला था आपको। अगर आप इसके लिए तैयार हैं पूरी तरीके से तो जल्दी से आवेदन कर सकते हैं और इसके बारे में जान सकते हैं। तो my friends, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए प्लीज़। एक यही आपके लिए मोस्ट और इम्पोर्टेंट बात है। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें और साथ में अपने फ्रेंड्स वगैरह को शेयर कर दें। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, जल्दी से अप्लाई करें। Thank you दोस्तों।